शित्रों जय माता दी, मित्रों आज 9 सितंबर सनीवार कड़न है ऐसे में कैसा रहनी वाला है आजपते आज के दिन के महारासी फल की बारे में आपको बताएंगे आपका वैपार, वैवसाय, करियर लव लाइफ और स्वास्त कैसा रहेगा आज के दिन कौन से शित्रों में कारी करने से आपको ज़्यादा सफलता मिल सकती है आपके मान समान इज़त पतपरतिश्टा में किस परकार से वड़ोत्री हो सकती है आपके घर वाले, परिवार वाले और समाज वाले किस परकार से आपके इज़त कर सकते है आप लोगों के जीवर में चल रही आर्थिक परस्तितियों में किस परकार से बदलाब हो सकता है धन दोलत में किस परकार से बढ़ोत्री हो सकेंगी दहन की देवि माता लक्षमी जी की कृपा किस प्रकार से आपको और आपको समस्त परिवार वालियों को प्राप्त होने वाली है और आप लोगों के जीवर में जो पैसो के तंगिया अभी फिलाल चल रही हैं उसे आप कैसे दूर कर सकते हैं आज के दिन आपको कौन से दिशा में यात्र करने चाहिए कौन सा कारी करने से आपके लिए बहतर सावित होगा आज के कुछ महत्मुन उपाय के बारे में लखी कलर लखी नंबर के बारे में आपको बताएंगे आपको बताएंगे सारी जानकारी विश्तार से वीडियो को आखरी तक देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब आवस्से कर ले ताकि रोजाना रासी फल आपको समय से मिल सके और आप आने वारे दिनों को बहतर बना सके तो मित्रों आज का दिन आपके लिए काफी सुब बहतरिन रहने बाला है आज के दिन कारिश्यत्र में आपको मन चाही सफलता के प्राप्ति होने वाली गरह के इस्तियां कि दुश्पकार से निर्मित होंगे जो आपके लिए बहतरिन सावित होगा मित्रों आज आप जीवन में स्वास्त को लेकर थोड़ा सा चिंतित हो सकते हैं स्वास्त आपको परिसान कर सकता है या यू कहूं कि आपको स्वास्त को लेकर सावधान रहने की आज जरूरत रहेंगे क्योंकि आज अगर आप स्वास्त को लेकर लाप्रवाही करोगे आप लोगों वर काफी प्रसन्ना है भगवान सनिदेव की किरपा आप लोगों को मिलने वाली है जिनकी वज़े से सनिदेव की किरपा से आप लोगों को धन की प्राप्ति होंगे धन के छत्र में आपको कारिशत्र में काफी बड़े सफलता की प्राप्ति आज होने वाली है आज का दिन आपके प्रिवार के रिए नई खुशियों को लाने वाला है। बैपार में आपको अपने सहयोग्यों का सहयोग लेका। जिससे अच्छा लाब और धन की प्राप्ति होंगे। इस रासी के जिन लोगों का आज बद्दे हैं वो अपने दोस्तों के साथ पाटी कर सकते हैं। या फिर साम को आप किसी नई पाटी में इंजोई कर सुको के। किसी बड़े काम में बड़ों की सला लेना आपके लिए जरूरी साबित होगा। अगर आप किसी नई काम को करना चाहते हैं। कि आप जिस भी डॉकुमेंट्स पर सिगनेचर करें या जिस भी डॉकुमेंट्स को पढ़ें आप दियान से जरूर पढ़िएगा क्योंकि आपके साथ आज छलकपट भी कई सारे लोग करने का परियास कर सकते हैं या आपके साथ छलकपट भी हो सकता हैं मित्रों, जो लोग बरुजगार हैं, बरुजगार लोगों को रोजगार के लिए और थोड़ी मसकत करने पड़ सकते हैं, लोगों को जादा से जादा शफलता को प्राप्त करने के लिए भगवान सैनिरेप की पूजा उपासना करने की जरूरी सला रही की, मित्रों, परिवा के चेतर हैं उन्य लोगों को आज कुछ नया सीखने को मोका मिलेगा शाइंस के चेतर से .... जुड़े लोगों को भी आज कोई नया एक्स्पेरिमेंट करने का मोका भी मिलने वाल है आपके कुछ सरपाठी आपकके इंचभी कारे में सही design करने आपको आज बहुत अधिक सफलता और अच्छे सफलता मिलेगी जोब के तलास खर्द होने वाली हैं अच्छी जोब के ओफर भी मिलने वाला हैं जो लोगों को कई समय से अपने पद में परमोशन पाने की लालसा में बैठे थेν जिन takeaway को पद में में परमोशन की सकत जरूरत थी उन devot को भी आज के दिन कोई बड़ा ओफर मिलने वाला हैं ज अपने जीवन साथी के साथ नई योजनाव को बनाने कोशत कर सकते हैं आप फिजूल के खर्चों पर नियंतरन जरूर लाएं फिजूल के खर्चे आपके लिए परिसानिक का कारण बन सकता है या आपके जो फिजूल का खर्चा है वो आप पर हावी हो सकता है आपका दिंचरिया गड़ बड़ा सकता है तो आप अपने पोकेट का ध्यान रखते हुई ही खर्ष करें आपकी आर्थिकी सिद्या पहले से काफी अच्छी होगी छात्रो का मन पढ़ाई में लगेगा छात्रो को विशेश ध्यान देने की जुरूत होगी कि आज आप अपने पढ़ाई लिखाई को लेकर शत्रक अवस्य रहें आज का दिन आपके लिए सुभ और लापतायक रहनी बाला है आप अपने कारे को करने के लिए किसी नई योजनाओ को बनाओगे और नई योजना के तहद आपके कारे सफल होगे आप कोई नया कारे भी हाथों में ले सकते हैं या फिर आपको कोई नया काम मिल सकता है जिससे आर्थिक किस्तिया आर्थिक लाप प्राप्त होगा प्राइवेट सिख्षकों के वेतर में बुढ़ोतरी शंबव हो सकती हैं यानि जो लोग प्रेवेट टीचर हैं, उन लोगों को भी सेलरी में बढ़ोत्री मिल सकता है, फद में प्रवोसर मिल सकता है, या फिर आपके कुछ ऐसे भी छात्र हैं, जो आपकी मदद कर सकते हैं, आप ओनलाइन योग ट्रेनिंग के शुरुआत कर सकते हैं, आपके सलाह से किसी को फायदा होगा, आप दूसरों को वैसे सलाह दें, जो दूसरों के लिए फायदे बंद हो, और आपके लिए फायदे बंद हो, आपको अपने जीवर में सलहकार पनने की एक कदम बढ़ाने का फ्रियास कर सकते हैं, आपको आपके फालतु के खर्च कम करने होंगे, ज इससे कि आप अपने आपको समाज में प्रतिवा भावन बना सकोगे और आपके पैसे में ब्रहुत्री होगे, आप खुद में पोजिटिव पदलाव महसूस कर सकोगे, आपके सभाव में लचीनापन होगा और दूसरों की बातों को भी आप एहमियत दोंगे, रमवेट के लि आपके घर में कोई सुबकार आयुजित हो सकता है, जिसमें आप अपने सभी शग समंध्यों से मिल सकोगे, या ऐसा भी कहूं कि आप अपने घर में आज कोई पाटी का आयुजन कर सकते हैं, आप अपने कारिश्यत्र में काफी प्रभुत्व और प्रतिववान रहोगे, आ आप दूसरों से अपने काम को निकलवाने में सकते होगे, जो लोग आप से जलते हैं, उन लोगों से भी आप काम को निकलवा सकोगे, और उन लोगों के सामने भी आप अपनी अलग्छवी अलग पहचान बना सकोगे, आज का दिन आप अपने काम काजब जीवन में बैलें से बनाकर रखने का अवस्यक कोसित करें आप कारिशेद्र को लेकर जादा चिन्तितना चारे आपके सही समय पर और अच्छे तरीके जरूर पूरे होंगे आपके विचार सकराकपक रखने की आपको जरूरत रहेंगी नए काम को करने से आपको साहंस मिलेगा नए काम करने से आप अपने जीवन में शफलता को फ्राप्त कर सکोँ अगर आप किसी बात से काफ़ी दिनों से परिशान हैं, तो आप अपने प्रिय हम से सगे मित्र हैं उन लोगों से आपने मन की बात को सेयर कर सकते हैं जिससे आप हलका महसूस करो के जो आपकी बातों को एहमियत देंगे और आपकी मदद करने बाले हैं मित्रों आज सनिवार का दिन है और ऐसे में आप इसरासी के लोगों के लिए लकी कलर जो है वो ग्रे रहेगा और लकी नमबर 6 रहेगा इसी के साथ आज के दिन गरीव लोगों की सहता करना गरीव लोगों को यह था सबब भोधन करवाना आपके जीवन में चांदी ही चांदी करवाने वाला होगा आपके जीवन में तरक्षी को लाने वाला होगा और आप अपने जीवन साथी को कोई नया गिप्ट रे सकते हैं जैसे कि आपके रिष्टे और मदूर होंगे और रिष्टों में काफ़ी मजबुती देखी जा सकते हैं घर के कामों में बड़े भाई का सहयोख मिलेगा बड़े भाई के साथ आपके समन्द पहले से और काफ़ी अच्छे होंगे वहीं राजनितिक से जुड़े लोगों के लिए आज कोई सभा में आयुजित करने का मुकाभी प्राप्तों होगा माताफिता के आस्दे बाद से किये गए कामों में आपको सफलता मिलेगी आपका दिन आपके लिए उजवल रहेगा परतिवाभान रहेगा आपके धन दोलत में समपत्ति में वढ़ुत्र करवाएगा और कारिशत्र में आपको लाव की प्राप्ति करवाने बाला है धन की प्राप्ति करवाने बाला है आपका दिन बहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जयम आता दी अवज से लिखें आपका दिन सुभू मंगल कारी हूँ जयम विंदुवासी